कोईल का नाम कौन? कोईल कोईल का नाम कौन? अगर न होते हम तो बोलो ये सब पस्न उठाता कौन? ये बोयम है इसका अर्फोल कभी पास वरूप राही अपने करता में अगर प्राकेटी में नेचर में सुगर, चान, परवर, पेर, जर्में आधी ना होने से क्या होता? मानव जीवन इसके बिना कैसा होता? मनुस्यका जीवन इसके बिना कैसा होता? किसके बिना? तो प्राकेटी के ये चीज़ कोई साब प्राकेटी सुगर, चान, परवर, पेर, जर्में आधी? आधी के कभी करते हैं? अगर चान न रहता तो राज के समय रास्ता कौन दिखाता? तो राज के लिए चान का हुना आवर सकता है चान राज में करता है और हम लोग उसके इससे रास्ता जिसा बोले तो रास्ता देखते हैं दूसरा कहते हैं अगर सुगर न हो तो दिन को सुना रेकरने कौन ठैलाता? फिर सकेंट अगर सुरज में निकलता तो दिन को सुने के जैसा कौन चंखाता? दिन के लिए सुरज चड़ूरी है एक दिन अगर क्लाव की नोसम रहता है तो कैसा फिर होने लगता है अगर क्लाव की नोसम रहता है तो एक अजीब सा एनरजी हमारे अंदर रहता है और हम लोड एक्टिव रहते हैं और ज़िए क्टिदे समय का ब्यास कौन भुछाता अगर नदी नहीं ही रहता है तो जग के प्रामों का ब्यास कौन बुछाता? मति बहिने तो मनुष्य ही नहीं प्रान प्रान जो कि जिसमें भी प्रान है ओव प्रान अगर आदमी स्वान सुने तो जाता है तो मुझे गपोष लीप नहीं अ ऐखर मांटें परवत नहीं रहता तो मीठा पानी जहना कहां से बाना इसके दाद अगर पेर नहीं होता तो पड्या वरन ह्कुल घर्म कर कोइं आज होते सिखाता जो खिलखिल के हिंड्रदानूस बहुत सुल्दर होती है बशा के वुंद पषुरक्स के किर्ने पढ़ने से इंड्दानूस आकास में परत्य यह दोड़ों इंद्रदनुश गोले तो रायन को को इंद्र धनुश गोलते हैं तो बारिस की बूध जब पड़ती है, किनों पे तो ओदेवा 7-color का इंद्र धनुश कंळर दिखाये देता है अगर बाइर न वह तो इंद्रदनुश कंळसता अन्त में कभी कहते हैं कि अगर हम नहीं रहते तो ये बस उठाता कॉंब को या संचे ना